तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारी मोटर भी चल चुकी है और कॉन्टैक्टर नीचे जाके चिपक चुका है, आप देख सकते हैं। तो हमारी जो पीसीबी है वो कम्प्लीटली ओके हो चुकी है। दोस्तों, इससे पहले की वीडियो में हमने थ्री फ़ेज़ की जो एसी होती है आउटडोर की या इंडोर, उसकी वायरिंग के बारे में सिर्फ़ समझाया था। आज यहाँ पे बिल्कुल प्रैक्टिकल करके दिखाएँगे और इसे चला करके भी दिखाएँगे सिंगल फ़ेज़ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरे पास ये पैनल रखा हुआ है, ये इसकी कंट्रोल पीसीबी है, कॉन्टेक्टर है और ये इनपुट के लिए हमारा कॉन्टेक्टर कनेक्टर है और ये आउटपुट इनपुट के लिए कनेक्टर है। तो चलिए दोस्तों, वायरिंग करना हम शुरू करेंगे। हम यहाँ से शुरू करेंगे और यहाँ पे एंड करेंगे ला करके वायरिंग, और स्टेप बाय स्टेप इसको रिपेयर करेंगे, मतलब एक तरह से वायरिंग करेंगे, रिपेयर नहीं वायरिंग करेंगे और पूरा समझेंगे सबसे पहले स्टार्ट वायरिंग कहाँ से होती है, कहाँ पे जाती है, कैसे होती है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे ये हमारे पास कॉन्टेक्टर, कॉन्टेक्टर में आपको चार पिनें यहाँ दिख रही होंगी, चार पिनें ऊपर की तरफ। पहले आपको ऊपर ऊपर की पिन लेनी है, नीचे की पिनों से कोई भी मतलब नहीं है आपको फिलहाल, ठीक है। आपको ये याद रखना, पहले ऊपर की चार पिन, चार पिन में से कोई भी तीन पिन ले लो। जैसे कि यहाँ पे T one, T two, T three ये लिखा हुआ है, T one, two two, T three. इसको लास्ट वाले को छोड़ देना है आपको, या पहले को छोड़ लो, मतलब यहाँ पे कोई भी तीन का यूज़ करेंगे सिर्फ, क्योंकि ये एसी है, हमारी मोटर नहीं है, ठीक है, क्योंकि प्रोटेक्शन भी देनी है तो दोस्तों चौथे नंबर को हम यूज़ नहीं करेंगे, तो तीन ही यूज़ करने हैं कोई भी। तो पहले हम सबसे पहला जो वायरिंग काम करेंगे आर वाई बी की इस तरह से वायरिंग लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं R Y B, R Y B का मतलब है रेड वायर, अपना ब्लू वायर और येलो वायर, ये तीन तार लेंगे और सबसे पहले यहाँ से इनपुट शुरू करेंगे, यानी कि रेड पहले, ब्लू और फिर येलो, इस तरह से तीन तार लेंगे। सबसे पहले यहाँ कनेक्ट करते हैं, वन का वन, टू का टू, थ्री का थ्री। तो चलिए करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जब हम कनेक्शन कर रहे हैं, आपको वो गलती कभी नहीं करनी, वायर लगाया, ठूसा और इसमें पेच कस दिए, उससे क्या होता है वायर कच्चा पड़ जाता है। या तो आपको सोल्डिंग करनी है या आपको थिम्बल बनाने हैं, जैसे मैं यहाँ पे सोल्डिंग कर करके लगा रहा हूँ, ठीक है। और कलर कोड के हिसाब से लगाना, ये यकीन मानिए कि जानदार, मतलब अगर नेक्स्ट टाइम कोई भी बंदा वहाँ जाएगा रिपेयर भी करने तो उसके मज़े मतलब मस्त तरीके से समझ में आ जाएगा एक एक वायरिंग। तो इस तरह से काम करो। अब रेड वाला जो है ना, यहाँ पे मैं रेड वाला जो लूँगा, ये रेड वाला मैं इसको इसके साथ एक पीसीबी का वायर भी लूँगा यहाँ पे, ठीक है, मतलब यहाँ पे आउटपुट देने के लिए पीसीबी का वायर भी। तो मैं रेड वाले के साथ दो रेड लूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो रेड वाला वायर है, हमने इसके साथ एक बारीक वायर भी लिया है, क्योंकि इसकी इंडोर पीसीबी यानी कि जो दूसरी रहेगी ये और आउटडोर पीसीबी, उसका भी लाइव, इसका भी लाइव, और जो हमारा फ़ैन रहेगा उस पर न्यूट्रल जाएगा। तो इससे तो कोई मतलब नहीं है, ये सिर्फ इंडोर पीसीबी और आउटडोर पीसीबी के लिए लाइव पॉइंट रहेगा, ठीक है। तो हम इसको भी यहाँ कस के इसका भी कनेक्शन कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने सुंदर तरीके से हमने तीन वायर लगा दिए आर वाई बी, ठीक है। ऐसे ही आर वाई बी हमें तीन पॉइंट यहाँ ले आने हैं सीधे सीधे, ठीक है। तीनों पॉइंट यहाँ पे आर, यहाँ पे वाई, फिर यहाँ पे बी, इन्हीं तीनों पॉइंट से यहाँ पर, ठीक है।
तो यहाँ से हमारे आर वाई बी आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब ये जो आर वाई बी आए हैं डायरेक्ट हम इन तीन पॉइंट पे लेंगे, ठीक है ना। यहाँ से ही हम आउटपुट लेनी है, तो कॉन्टेक्टर से डायरेक्ट हम तीनों पॉइंट ही यहाँ पे लेंगे जो कॉन्टेक्टर के आउटपुट है। या तो आउटपुट इधर बना लो आप, या आउटपुट इधर बना लो, क्योंकि यहाँ से ईजी पड़ रहा है तो हमने इधर से बनाया और यहाँ से हमारी आउटपुट यहाँ पड़ रही है, तो इनपुट यहाँ से लिए, आउटपुट हमारी यहाँ से आ जाएगी। अब कॉन्टेक्टर को जो ऑन करेगी वो बाकी पीसीबी अलग रहेगी। अब जो ये कॉन्टेक्टर है इसको चलाने के लिए हल्के वायर की यूज़ होती है, जो इसमें जो हैवी वायर है वो जब यूज़ होती है जो आउटपुट में जाती है, तो कम से कम ढाई एम एम का अच्छी कंपनी का वायर यूज़ करना है। तो यहाँ पे same to same R Y B पे हम ये वायर ऐसे ही यहाँ कॉन्टेक्टर पे लगा देते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये जो हमने आर वाई बी था ये हमने प्रॉपर तरीके से लगा दिए हैं। अब यहाँ पे जो है हमारा रेड वाला था, ठीक है, हमने रेड से ही लिया है, हम ये वाई से भी ले सकते हैं, बी से भी ले सकते हैं, लेकिन हम रेड से ले रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, पहला ही पॉइंट पड़ रहा है। तो ये पॉइंट हम पहले ही पॉइंट पे ले लेंगे, ठीक है। पहले यहाँ पे जो तीन पॉइंट है ना, ये आर वाई बी, यहाँ पे इस पॉइंट पे लेंगे। अब इससे क्या होगा, जो हमारी इंडोर होगी वो भी कनेक्ट हो जाएगी इससे, ठीक है, बड़े इजी तरीके से। तो हमने यहाँ पे ये यहाँ पे लगा देना है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे हमने ये लगा दिया है, ठीक है। अब यही पॉइंट हमारा दोस्तों जो इसका फ़ेज़ वाला पॉइंट है, जहाँ फ्यूज लगा हुआ है ए सी एल, इसको यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है, इसको यहाँ पे लगा देंगे। अब मैं दोस्तों इसमें यहाँ पे लगा करके या तो इसकी सोल्डिंग कर सकता हूँ या कनेक्टर। मैं इसमें कनेक्टर लगाऊंगा, इसका रीज़न है बहुत बड़ा, अगर किसी वजह से टेक्नीशियन के बाद ये पीसीबी कभी ख़राब होती है तो आसानी से निकाल के ले आएगा। अगर मैंने यहाँ पे सोल्डिंग करी तो दोस्तों क्या होगा कि जो टेक्नीशियन होगा वो परेशान हो जाएगा। तो मैं ये वाला थिम्बल यहाँ पे लगा देता हूँ, थिम्बल बना करके। तो हम एक थिम्बल लेंगे और एक रबड़ लेंगे, रबड़ इसके अंदर यहाँ पे लगा देंगे और यहाँ पे इसको सोल्डर करके ये इसमें अटैच कर देंगे, ठीक है। तो अब इस वाले पॉइंट को हम यहाँ पे लाइव पे लगा करके छोड़ देंगे परमानेंट के लिए। और ये याद रखें, लाइव अगर न्यूट्रल किसी वजह से मिट गया तो जो जहाँ पे फ्यूज़ होता है वो लाइव के पास ही होता है, और जो न्यूट्रल के होते हैं हमेशा दो से तीन पॉइंट होते हैं एक तरफ, और इन पे एन वी लिखा होता है, तो हम उसको कॉमन मान करके उसको अलग रख देते हैं। अभी हम फिलहाल यहाँ पे फेज़ वाला पॉइंट है वो लगा देंगे। तो हमने फेज़ वाला पॉइंट परमानेंट के लिए यहाँ पे अटैच कर दिया है। अब इससे हमारा किसी का कोई मैटर नहीं है। अब यहाँ पे आप देखेंगे ये लिखा है सी ओ एम पी कंप्रेसर। अब कंप्रेसर का मतलब ये नहीं कि आप सीधे यहाँ से कंप्रेसर पे लाइन जाएगी, इस कॉन्टैक्टर को ए टू पे कनेक्शन देने के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे ए टू का हम एक वायर बनाते हैं यहाँ पे।
अब देखिए दोस्तों, मैंने बताया था पहले भी A1 और A2 होता है कॉन्टैक्टर में जो इसको चलाने के लिए है, ठीक है। ये लोड वाला पॉइंट नहीं होता, लोड वाला पॉइंट है ऊपर की तरफ। अब यहाँ पे A2 इधर भी है, A2 इधर भी है। आप यहाँ पे मैं चलो इस पे दिखा देता हूँ, देखो यहाँ पे A1, यहाँ पे A2 यहाँ पे है। अब A2 ये इधर भी A2 है, तो आप इसे इधर भी लगा सकते हैं, इधर भी, मतलब जहाँ से आपको ईजी पड़े वहाँ से लगा सकते हैं पॉइंट को। तो मैं यहाँ पे इधर पॉइंट से कंप्रेसर के पॉइंट पे लगाऊंगा। अब जो A1 वाला पॉइंट है, यहाँ पे हमें कनेक्शन जो देना है वो न्यूट्रल का देना है, ये चीज़ याद रखनी है। तो A2 पे देना है जो हमारे रिले से जो होकर के आएगा। तो ये हमारा यहाँ पे A2 पे लग चुका है और इसको हम कर देंगे यहाँ से अटैच कंप्रेसर वाले पॉइंट पे। ये लॉक कर देंगे। तो हमने लॉक कर दिया है। अभी यहाँ पे दोस्तों क्या है कि हम एक किसी भी एक पॉइंट में, किसी भी एक पॉइंट में या तो ये यहाँ पे आर ले लो या वाई ले लो या बी ले लो, उसको सीटी कॉइल के अंदर गुजारें। किसी वजह से चलती हुई एसी के अंदर अगर कोई भी फेज मिसिंग होता है तो हमारा कंप्रेसर ना उड़े तो उसमें सीटी कॉइल में एम्पेयर कैलकुलेट हो जाएंगे। अब आप ये सोचेंगे कि अगर जिसमें से फेज मतलब क्लियर हो गया और उसी को सीटी कॉइल के अंदर से गुजार दिया तो दिक्कत हो जाएगी। तो आप वहाँ पे कम से कम दो वायर का ज़रूर यूज़ करें। तो मैं यहाँ पे दो वायर को ऐसे ही करूँगा, ये ये दो वायर, ठीक है, या तो पीला या ये वाला, क्योंकि जब भी इसका फ़ेज़ उड़ेगा, हमेशा याद रखना, जब भी फ़ेज़ उड़ेगा एक उड़ेगा कोई सा। अब ये मान लीजिए कि मैंने दो वायर लगा दिए, तीसरा नहीं लगाया, तो तीसरा आप सोचेंगे कि अगर तीसरा उड़ गया फिर क्या होगा। तो जो तीसरा वाला जो वायर है ये मेन पीसीबी को ही चला रहा है। अगर ये पीस ये उड़ गया तो सीधी बात है पीसीबी बंद है, अगर इन दोनों में से उड़ गया तो भी आपकी पीसीबी इसको कट कर देगी, यानी कि हर कंडीशन में कंप्रेसर सेफ रहेगा। तो यानी कि जो येलो वाला है और ये जो हमारा ब्लू वाला है, इनको हम सिटी कॉइल के अंदर को गुजार देंगे। ये बहुत ज़रूरी याद रखना है आपको कनेक्शन करते समय। तो चलिए वो चीज़ करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सीटी कॉइल का काम था हमारा वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद में दोस्तों अब हमें न्यूट्रल घुमाना है इसके अंदर। न्यूट्रल कैसे, यहाँ पे ए वन वाला पॉइंट है, क्योंकि फेज़ तो ए टू से मिल गया और यहाँ से हमारा एक्टिवेट हो गया जो आर पॉइंट था। अब जो इसका ए वन है, यहाँ पे ए वन को यहाँ से हम न्यूट्रल लेंगे और न्यूट्रल लेने के बाद दोस्तों इसके जस्ट बराबर में रखेंगे और इसके आउटडोर का जो फ़ैन है उसके लिए भी न्यूट्रल रखेंगे और हमारी इंडोर की पीसीबी है उसके लिए भी न्यूट्रल रखेंगे और आउटडोर की पीसीबी है उसके लिए भी न्यूट्रल रखेंगे। तो सबसे पहले एक वायर लेंगे, ये ब्लू जो हमने ब्लैक कलर का लिया है, इसको ए वन पॉइंट पे हम कनेक्ट कर देंगे।
और ये जो आप वायर लगा रहे हैं, ये वायर आने वाली जो आर वाई बी के साथ जो न्यूट्रल है उस पर ये कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जो आपका कंप्रेसर है उस पर सिर्फ आर वाई बी चलता है, न्यूट्रल नहीं चलता है। तो वो सीधा थ्री फेज से चलता है और ना ही इसके अंदर कोई कैपेसिटर वाला लगाने की ज़रूरत होती है। तो अब हम यही पॉइंट फ़ैन के लिए, यही इनपुट के लिए, यही आउटपुट के लिए, यही दोनों पीसीबी के लिए अटैच करेंगे। और वो यहाँ पे जस्ट इसके बराबर में हम न्यूट्रल बना लेंगे और थोड़े से दो पॉइंट छोड़ करके हम फ़ैन के लिए बना लेंगे। अब यही जो ए टू का पॉइंट था, यही यहाँ से ही अपना एक फ़ैन के लिए भी दे देंगे, क्योंकि जब आपका कंप्रेसर चलने के लिए रेडी होगा और जब भी हमारा फ़ैन यहाँ पे चलने के लिए रेडी होगा, मतलब दोनों काम एक साथ होंगे, यानी जब कंप्रेसर चलेगा तभी हमारा आउटडोर का फ़ैन चलेगा। तो ऐसे ही आपको फ़ैन का कनेक्शन करने हैं। तो चलिए पहले हम यहाँ पे जो न्यूट्रल है वो सभी जगह न्यूट्रल को बांट लेते हैं। जो यहाँ पे फेज़ है इन इंडोर पीसीबी के लिए वो भी जस्ट बराबर में न्यूट्रल देना होगा, यहाँ भी न्यूट्रल और इसके लिए न्यूट्रल। चलिए तो यहाँ पे दोस्तों अभी आप देख सकते हैं, पहला हमने जो आर वाई बी के साथ जो न्यूट्रल हमारा आएगा यहाँ से वही जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हमने फ़ैन के लिए भी लिया और इंडोर पीसीबी के लिए, अब ये लगा दिया हमने आउटडोर पीसीबी के लिए, ये हमारा आउटडोर पीसीबी के लिए लग गया आर वाई बी का पॉइंट। जो यहाँ पे फेज हो गया, यहाँ पे न्यूट्रल हो गया और यहाँ पे आएगा अब कम्युनिकेशन। अब यहाँ पे जो तीसरा वायर है यहाँ से थिम्बल बढ़ा के यहाँ पे कम्युनिकेशन बना देते हैं। तो अब हमने ये वाइट वाला इसका कम्युनिकेशन बना लिया है, इसको लगा लेंगे कम्युनिकेशन पे, जो कि हमारा एस वाला है। हमने वाइट ही लिया है जान करके, जो क्योंकि पीसीबी से ही वाइट आ रहा है, जो कि आगे टेक्नीशियन को दिक्कत ना हो, इसलिए हमने कलर कोड लिया है, क्योंकि अगर किसी वजह से फंस जाता है तो कॉल करके हम उसे बता सकते हैं बड़े इजी तरीके से कि भाई इस कलर पे ही लगाना। वरना चाहता तो मैं सारे ही ब्लैक भी लगा सकता था, मैं तो कर लूँगा, लेकिन आगे जो टेक्नीशियन जाएगा उसको समस्या ना हो तो उसके लिए ही हमने इजी काम किया है। तो यहाँ पे ये हो गया। अब ये करीब करीब जो हमारे कनेक्शन है ना, ये सारे हो गए हैं। बस इसमें अब हमें करना क्या है, जो हमारी मोटर है, फ़ैन मोटर है, उसको ये वाला जो हमने ए टू वाला पॉइंट था, यहाँ से एक वायर ले लेना है बस फ़ैन के लिए। जैसे ही हमारा कॉन्टेक्टर ऑन होगा ऐसे ही हमारा फ़ैन ऑन हो जाएगा। तो चलिए यहाँ से एक सोल्डिंग करते हैं और यहाँ पे लगा लेते हैं। तो यहाँ पे जो है दोस्तों हमारे सारे कनेक्शन हो गए। मैं फिर से एक बार समझा रहा हूँ। यहाँ से हमारी स्टार्ट हुई आर वाई बी, यानी कि जो हमारे फेज में तीन तार होते हैं, पहला रेड, फिर येलो, फिर ब्लू, ठीक है। अब ये सीधा कॉन्टैक्टर पे आएँगे, यहाँ से इनसे किसी से कोई मैटर नहीं, सिर्फ रेड वाले को छोड़ करके, क्योंकि हम रेड वाले को पहले पॉइंट को ही सारी पीसीबी पे गुजारते हैं।
और अगर हम वाई से गुजार रहे हैं तो हमें रेड ब्लू को सीटी कॉयल से गुजारना होगा। यानी कि जिस तार को हम पीसीबी के अंदर ले रहे हैं, उस तार को सीटी कॉयल से नहीं गुजारना है। इसका रीज़न ये है, किसी वजह से दो वायर ब्रेक हुए तो एक वायर आपका कंटिन्यू चलता रहेगा तो वहाँ पे करंट बंद नहीं होगा। यानी कि कहने का ये है, किसी भी फ़ेज़ में दिक्कत आए तो कंप्रेसर हर हालत में कंप्रेसर से कनेक्शन कटना चाहिए, ये मतलब है। अब ये हमने यहाँ से आर वाई भी लिए और आर वाई भी वापसी में दो सिटी कॉयल से होकर के यहाँ पे आ गए। ठीक है, तीनों वायर यहाँ पे आ गए। अब ये जो रेड वाला वायर था, यही हमारी इंडोर पीसीबी के लिए यूज़ होगा फ़ेज़ पे, और यही हमारा आउटडोर पीसीबी के लिए फ़ेज़ पे यूज़ होगा। ठीक है, उसके बाद में जो हमारा आर वाई बी के लिए जो न्यूट्रल आता है, यहाँ पे ये वाला न्यूट्रल तो यही न्यूट्रल दोस्तों जो हमारा आएगा वही फ़ैन पे जाएगा, वही हमारी इंडोर पीसीबी पे, वही हमारी आउटडोर पीसीबी पे जाएगा। तो हमारे न्यूट्रल का यहाँ पे काम खत्म हो जाता है और यही हमारा कॉन्टेक्टर पे चला जाता है ए वन पॉइंट पे। अब कॉन्टेक्टर का रह जाता है A two point A two point compressor यानी कि आउटपुट आउटडोर की जो रिले लगी हुई है उसका कंप्रेसर पॉइंट यानी कि छोटी सी एक आपको रिले दिखाई देगी जो कि दोस्तों टेन एम्पियर की होती है ये। बारह वोल्ट से ऑन होती है और यहाँ पे दोस्तों जो इसकी प्रोग्रामर आईसी लगी होती है, इसको कम्युनिकेट करती है इंडोर पीसीबी जो कि व्हाइट वायर से करती है। अब ये कम्युनिकेट जब करेगी, जब इसको रिले को भाई कैसे चलाना है, आपका टेम्परेचर क्या है उसके अनुसार। फिर ये वाइट वाले वायर से करंट आता है ए टू पॉइंट पे चला जाता है, तुरंत ही ये हमारा सिस्टम ऑन हो जाता है। अब सिस्टम जब ऑन हो जाता है तो तुरंत ही ये कॉन्टेक्टर आपस में तीनों चिपक जाते हैं और यहाँ से हमारी लाइन आउट हो जाती है कंप्रेसर के लिए। ठीक है, ये इसके कनेक्शन है और बाकी इसमें कुछ भी कनेक्शन नहीं है, ना डरने की बात है ना घबराने की बात, बहुत ईजी है इसके कनेक्शन करने, सिरदर्दी वाली बात नहीं है। चलिए अब इसको आपको दोस्तों हम चेक करके दिखा देते हैं, इंडोर पीसीबी से आउटडोर पीसीबी को कनेक्ट करते हैं और आपको टेस्ट करके दिखाते हैं कैसे ये काम करती है, सिंगल फ़ेज़ पे कैसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने जो हमारी इंडोर पीसीबी थी इसकी, हमने इससे ही इसके तीनों कनेक्शन दे दिए हैं। ठीक है, यानी कि न्यूट्रल, लाइव फ़ेज़ और कम्युनिकेशन जो है हमने तीनों दे दिए, मतलब न्यूट्रल भी, लाइव भी और कम्युनिकेशन। और यहाँ पे हमने जो आउटडोर मोटर कनेक्ट कर लिए फ़िलहाल के लिए, जो हमने बताए थे आउटडोर के वायर हैं। और यहाँ पे या तो हम या इस पॉइंट पे रेड वाले पे और ब्लैक वाले पे दे सकते हैं लाइन, यहाँ से भी स्टार्टिंग दे सकते हैं, वैसे तो यहाँ से ही होगी। आप चाहे तो इंडोर से भी फ़िलहाल टेस्टिंग के लिए दे सकते हैं, बात एक ही है, या यहाँ से भी दे सकते हैं। तो फ़िलहाल हम क्या करेंगे दोस्तों, जो लाइव पॉइंट है यानी कि वन नंबर और दूसरा है न्यूट्रल, इस पर हम यहाँ पे लाइन देते हैं और देखेंगे कि क्या कंडीशन रहती है ऑन करने के बाद। तो हम यहाँ पे अभी इसको लाइन देते हैं। तो जैसे ही हम इसे लाइन देते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड लाइट आ चुकी है। अब जैसे ही हमारा कंप्रेसर ऑन होने के लिए रेडी होगा तो कॉन्टेक्टर ऑन होगा और हमारी जो ये आउटडोर की मोटर है वो चलनी स्टार्ट हो जाएगी। तो वेट करेंगे दोस्तों, पूरा तीन मिनट का वेट लगेगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारी मोटर भी चल चुकी है और कॉन्टैक्टर नीचे जाके चिपक चुका है, आप देख सकते हैं। तो हमारी जो पीसीबी है वो कम्प्लीटली ओके हो चुकी है। और मैं आपको यहाँ पे वोल्टेज भी दिखा देता हूँ, आ गए हैं। हालांकि हमने सीरीज बोर्ड में चला रखा है ये, देखो कॉन्टैक्टर पे वोल्टेज आ चुके हैं, 153 दिखा रहा है क्योंकि सीरीज में लगा हुआ है। और हमारी ये आउटडोर की मोटर भी देखिए चल चुकी है। अब यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, जो ये आपस में पॉइंट टच हो चुके हैं तो यहाँ पे बीप आएगा यार, हमारी कंटिन्यूटी पे रेजिस्टेंस आएगी, बीप आएगी ज़्यादातर। तो देख सकते हैं पहले पॉइंट है, अब दूसरे से दूसरा चेक करते हैं, ये देख सकते हैं। और इस तरह से आप कॉन्टैक्टर को भी चेक कर सकते हैं, वेरीफाई कि ठीक है या नहीं है। तो इसका यहाँ पे L1 पे सही से लगाएंगे तो इसको थोड़ा ये जंग लगा हुआ है, कोई बात नहीं है। ये देखिए इसके कॉन्टैक्टर में एक में एरर भी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो T1 है, ये देखिए L1 और T1 कह सकते हैं, इस पर कंटिन्यूटी भी नहीं आ रही, यानी कि फेज इसका मिसिंग कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे जो रीडिंग है वो ओम्स में आ रही है, यानी कि वहाँ पे चल जाएगा, ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर भी अगर आपको दिक्कत लग रही है तो चेंज कर सकते हैं, क्योंकि अगर मैं डायरेक्ट टू डायरेक्ट यहाँ से चेक करूँ तो ये बीप साउंड दिखा देगा। देखो अभी नहीं दिखा रहा है, इसका रीज़न है कि ये कॉन्टेक्टर में ये वाली पिन को मैं अंदर से सफ़ा कर लूँगा, ठीक हो जाएगी, ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। या हम इस वाली पिन को भी ले सकते हैं, जैसे कि अगर मैं इसको चेक करा के दिखाऊँ ना तो ये वाली बीप बोलेगी। ये देखो ये वाली में भी जंग लगा हुआ है क्योंकि ये रखा हुआ है। अगर जैसे ये बीप बोल रही है तो तीनों पे ही बीप बोलनी चाहिए। हालांकि इसमें ओम्स में जो रीडिंग आ रही है ना वो कॉन्टेक्टर को शॉर्ट करने की है। ये देखो अगर मैं दबा के लगा रहा हूँ तो ये आ रही है, यानी कि इसका मतलब ये कॉन्टेक्टर है ठीक है, इस पर पेज पर जंग लगता है। अगर आप पेज के ऊपर से प्रोब लगा के चेक करते हो तो कहीं ना कहीं रीडिंग आपकी मिसमैच दिखा सकता है, लेकिन जो वहाँ पे करंट है वो प्रॉपर जाएगा। तो इस तरह से आप दोस्तों wiring कर सकते हैं और पीसीबी को सिंगल फेज़ पे ही थ्री फेज़ की पीसीबी को आसानी से चेक कर सकते हैं। अब मैं इस पीसीबी को अगर यहाँ से बंद करता हूँ तो कॉन्टेक्टर दोबारा से तीन मिनट बाद ही चालू होगा। ये देखिए ऑन किया, अब मैं मोटर को रोक देता हूँ मैनुअली, अब तीन मिनट बाद ही चालू होगा। तो I hope आपको दोस्तों वीडियो अच्छे तो एक लाइक करें ना, कुछ नया सीखने को मिला हो तो प्यारा सा कमेंट जरूर करना। Thank you for watching this video.